Hello friends, welcome back to our channel Plantss Space. आज हम आपको बताएंगे कि आप अपने फूलों के पौधे पर ज़्यादा से ज़्यादा फूल कैसे पाएँ, ज़्यादा से ज़्यादा flowering और लंबे समय तक flowering कैसे पाएँ। तो जो आपके Flowering Plant होते हैं उन पर सबसे पहले बीज ना बनने दें, यानी सीड ना बनने दें, क्योंकि जो फूल होता है उसी के नीचे से ही सीड बनते हैं। ये हमारा हॉलीहॉक प्लांट है जिस पर मीलीबग ने अटैक कर रखा है और इस पर सीड भी बनने लगे हैं, इसलिए प्लांट की ग्रोथ अच्छी नहीं हो रही है। तो ये हमारा विंटर Flowering Plant है जो कि हमने लास्ट ईयर ग्रो किया था इसी पॉट में, और अब रेनी सीज़न में इनमें से दोबारा जो सीड नीचे गिर गए होंगे उनमें से पौधे बनने लगे और ये काफ़ी बड़े हो चुके हैं और flowering भी कर रहे हैं। लेकिन अगर इस पर ज़्यादा flowering चाहिए, ज़्यादा दिनों तक flowering चाहिए, तो इस पर सीड ना बनने दें और जो सूखते रहें फूल, ड्राई होते रहें, खिल के मतलब अगले दिन बेकार हो जाते हैं, तो उनको आप तोड़ दें, वहाँ से रिमूव कर दें, क्योंकि वहीं से ही सीड बनने लगेगा और प्लांट अपनी सारी पावर सीड बनाने में देने लगेगा और flowering कम होगी और ज़्यादा समय तक नहीं हो पाएगी, जल्दी ही आपका प्लांट ख़त्म हो जाएगा। तो इस तरह से जो ये सीड हैं जो इस पर बनने लगे थे वो हमने सभी हटा दिए हैं और जो मिलीबग हैं उनको हम साधारण पानी से, अ, इसको वॉश कर देते हैं या फिर स्प्रे से इसको हटा देते हैं। तो आप चाहें तो नीम ऑयल भी मिला सकते हैं पानी में, और लिक्विड सोप और neem oil, one tablespoon liquid soap, one tablespoon neem oil और एक लीटर पानी में मिला के आप उस पर स्प्रे कर सकते हैं मिलीबग के लिए। लेकिन हम हमेशा मिलीबग को पानी से ही हटाते हैं, तो आप वाटर स्प्रे कर सकते हैं इस पर या फिर इसको हाथ से भी पानी से हटा सकते हैं। तो इस तरह से सभी पौधों पर से हमने सीड हटा दिए हैं, क्योंकि विंटर आ रहा है, विंटर Flowering Plant आप सभी ग्रो करेंगे और सितंबर से flowering स्टार्ट हो जाती है उनमें, अक्टूबर सितंबर में flowering स्टार्ट हो जाती है विंटर Flowering Plant में। तो आप इस तरह से शुरू में उनमें सीड ना बनाएं, हमेशा जनवरी और फरवरी में ही सीड बनाएं अगर आपको सीड चाहिए तो, नहीं तो आप बिल्कुल भी इस पर सीड ना बनने दें, आपका प्लांट लंबे समय तक flowering करता रहेगा। और इस तरह से देखिए इस पर फ्लावर बड भी आ रही हैं जो कि अच्छे से ब्लूम होंगी। और ये हमारा अपराजिता का, अ, वाइन है जो कि काफ़ी अच्छी flowering कर रही है और इस पर भी हम सीड नहीं बनने देते हैं, क्योंकि ये फूल एक दिन रहते हैं, नेक्स्ट डे इसमें से सीड बनने लगते हैं। तो अगले दिन जब ये सूख जाएं तो आप इनको रिमूव कर दें, हटा दें, नहीं तो ये प्लांट भी अपना पूरा समय फिर ले लेता है और सारी पावर जो है वो सीड बनाने में देने लगता है और flowering कम होती है। यही वजह होती है जब प्लांट पे flowering कम होने लगती है। तो इस तरह से ये सारे सी जो फ्लावर हैं ये हमने हटा दिए हैं। और ये पिटूनिया है जो कि हमने लास्ट विंटर ग्रो किया था और ये अभी तक रेनी सीज़न तक flowering देता रहा, हमें काफ़ी अच्छी दी है। और आप इसके भी जो ये पुराने फूल हो जाते हैं इनको हटाते रहें अगर आपको सीड नहीं बनाने हैं तो।
तो इसके काफ़ी सारे सीड हमारे पास पहले से ही हैं, इसलिए हमने इसके जो पुराने फूल हैं इनको हटा दिया है। इस तरह से आप सभी प्लांट में ऐसे ही करें और जिनमें सीड नहीं भी बनते हैं, जैसे हिबिस्कस होते हैं, तो भी जब फूल सूख जाए, रोज़ के फूल, गुलाब के फूल सूख जाएं नेक्स्ट डे, तो आप उसको कट कर दें। तो प्लांट ज़्यादा से ज़्यादा और अच्छी से अच्छी फ्लावरिंग दे पाएगा आपको, और वो भी लंबे समय तक, और प्लांट भी हेल्दी रहेगा। तो ये ब्लैक वाली मकोए है जिस पर एक वीडियो हमारी है, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आप चेक कर सकते हैं। और देखिए किस तरह से छोटे से प्लांट पर इतना अच्छी फ्रूटिंग हो रही है। तो एक बॉटल में ग्रो किया हुआ है, तो आप वीडियो ज़रूर चेक कीजिएगा, ये काफ़ी अच्छी होती है हेल्थ के लिए। और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक शेयर कीजिए और जो साइड में बेल बटन आता है उसको ज़रूर प्रेस कीजिए और उसी से ही आपको नेक्स्ट वीडियोस की नोटिफिकेशन मिलेंगी और ऐसी ऐसी वीडियो आपको अच्छी अच्छी इंफॉर्मेटिव वीडियोस आपको मिलती।